हाय फ्रेंड्स, ABS INFO में आपका स्वागत है। मैं आशा करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है आईटीबीपी की तरफ से बहुत ही अच्छी वैकेंसी निकल कर सामने आया था, जिसका फ्रेंड्स फॉर्म जो है ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। तो इस वीडियो में हम बताने वाले हैं फ्रेंड्स कि अप्लाई कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप पूरे डिटेल्स में बताएंगे फ्रेंड्स। तो बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पर, और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएँ ताकि आने वाला सभी गवर्नमेंट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारे जो भी फ्रेंड्स आईटीबीपी में जो है इंटरेस्ट रखते हैं फॉर्म फिलअप करने के लिए, तो उनसे एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अच्छे से देखेंगे और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए जो है वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देख लेते हैं पोस्ट की बात करते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे दो पोस्ट के लिए फॉर्म को नोटिफिकेशन निकाला गया है। यहाँ पे हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन और कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन। यहाँ पे टोटल वैकेंसीज की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे दो सौ तिरानवे के आसपास है। और फ्रेंड्स, अगर इसका जो है क्या इसमें eligibility क्राइटेरिया है, इसका नोटिफिकेशन वाला अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके आईटीबीपी का जो प्लेलिस्ट है वहाँ में जाके आप जो है पूरा नोटिफिकेशन वाला वीडियो देख सकते हैं। तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि आप एलिजिबल है या नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसमें जो है हम सबसे पहले आपको करना क्या है, Official Website पे आ जाना है। अगर आपको Official Website नहीं पता है तो हम अपने डिस्क्रिप्शन में Official Website दे देंगे। वहां से आ जाने के बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे थ्री लाइन पे जो है आपको क्लिक करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन नीचे करने के बाद जो है फ्रेंड्स यहाँ पे न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पहले जो है रजिस्ट्रेशन कर लेना है। अगर आपने पहले से किया रख कर रखा है तो कोई बात नहीं है। यहाँ पे चलिए पहले हम रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, उसके बाद जो है आगे फॉर्म को फिलअप करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको जो है इस टाइप में नाम आपको फॉर्म फिलअप कर लेना है। उसके बाद जो फ्रेंड्स ईमेल आईडी डालने के बाद जो है आपको पासवर्ड सेलेक्ट कर लेना है। पासवर्ड फ्रेंड्स जो है आपको फर्स्ट लेटर जो है कैपिटल रखना है, उसके बाद जो है स्मॉल में, उसके बाद स्पेशल कैरेक्टर कुछ भी जैसे एट द रेट ऑफ, उसके बाद जो कोई भी अंक रख लीजिएगा। तो इस फॉर्मेट में पासवर्ड जो है आपको एक्सेप्ट किया जाएगा यहाँ पे। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। बहुत सारे सिक्योरिटी क्वेश्चन है, आप अपने अकॉर्डिंग जो है चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे आंसर में डाल दीजिएगा सिक्योरिटी क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा। उसके बाद जो कैप्चा डालने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स आपको सबमिट कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन हो चुका है। तो चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं अब। तो फ्रेंड्स अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालने के बाद जो है यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करने के बाद जो है मेरा ये डेस्कटॉप ओपन हो जाएगा। लॉगिन करने के पहले फ्रेंड्स आपको जो है ईमेल आईडी से जो है एक्टिवेट कर देना है अपने ईमेल आईडी को। वहाँ पे सिर्फ आपको जाके एक बार ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल दीजिएगा। उसके बाद वहाँ से लॉगआउट करने के बाद जो है फिर से ओपन कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पे मेरा जो है डेस्कटॉप ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स दिख रहा है कि कौन कौन सा वैकेंसीज निकला हुआ है। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहले हम जो प्रोफाइल डिटेल्स पे चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है आपको फादर्स नेम और जो है मदर्स नेम फिलअप कर लेना है। उसके बाद जो है मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको कंट्री रीजन सेलेक्ट करना है। आप कौन सा कंट्री से, यहाँ पे देखिए बहुत तीन कंट्री आ रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पे नेपाल और भूटान भी आ रहा है, तो आप जो है इंडिया सेलेक्ट कर लीजिएगा।
ये भरने के बाद जो फ्रेंड्स आपको एड्रेस सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे चेक बॉक्स में क्लिक कर दीजिएगा, दोनों सेम एड्रेस हो जाएगा। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो है कौन सा धर्म से आप है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा, रिलीजन आपका क्या है उसको सिलेक्ट करने के बाद जो है आप नेशनलिटी सेलेक्ट कर लीजिएगा इंडिया। उसके बाद जो फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पे जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे आ जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे फ्रेंड्स आपको जो है सबसे इनिशियली एजुकेशन जो होता है वो टेन प्लस टू सेलेक्ट करना है। उसके बाद जो यहाँ फ्रेंड्स इंस्टीट्यूट का नेम डालना है। टेंथ का जो है फ्रेंड्स सारा कुछ डालने के बाद जो है आपको यहाँ पे जो ग्रीन प्लस दिख रहा है यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए दूसरा बॉक्स खुल गया है क्वालिफिकेशन वाला डिटेल्स में, इसमें जो है सिलेक्ट कर लेते हैं। इसमें देखिए कौन कौन सा आ रहा है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मेरे पास जो है सबसे पहले जो है फ्रेंड्स हम जो है हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन का फॉर्म को फिलअप करेंगे। तो उसके लिए जो है फ्रेंड्स एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है टेन प्लस टू के टेन प्लस टू साथ में पीसीएम होना चाहिए, जिसमें से पैंतालीस परसेंट मार्क्स होना चाहिए। उसके बाद जो फ्रेंड्स टेंथ के साथ में आईटीआई भी होना चाहिए, अगर डिप्लोमा है तो डिप्लोमा भी चलेगा। तो इसमें जो है फ्रेंड्स डिप्लोमा वाले ट्रेड का इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर, ये सारे ट्रेड वाले डिप्लोमा वाले भी भर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ten plus two with P C M पैंतालीस परसेंट मार्क्स के साथ वाला हम जो है ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, तभी इस फॉर्म को फिल हम कर पाएंगे। देखते हैं, पहले स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पे कहाँ पे ऑप्शन आ रहा है। ट्वेल्थ आ रहा है पीसीएम के साथ, पीसीबी के साथ। यहाँ पे देखिए पीसीएम वाला कहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, देख लेते हैं अच्छे से। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद जो है यहाँ पे ten plus two pass with P C M having पैंतालीस परसेंट मार्क्स एग्रीगेट, ये वाला ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे कौन सा स्कूल या इंस्टीट्यूट से पास किए हैं वहाँ पे वो नाम डाल देना है। इसके बाद जो फ्रेंड्स अगर आपके पास जो है और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है तो आप यहाँ पे ग्रीन प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो जो आपके पास में है वो आप फिल कर लीजिएगा, अगर नहीं है तो आप यहाँ पे जैसे रेड माइनस है यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है ये बॉक्स हट जाएगा। तो और मेरे पास जो है फ्रेंड्स हम इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में फिल फुलफिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे पास जो है अगर डिप्लोमा का है तो हम डिप्लोमा का भी इसमें फुलफिल कर लेते हैं। तो चलिए और है मेरे पास एक डिग्री, तो उसके उसका भी जो है डिटेल्स इसमें हम फुलफिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए tenth with three year diploma in electronics communication. अगर आपके पास फ्रेंड्स अगर ये सारा डिग्री नहीं है, नीचे वाला अगर नहीं है, डिप्लोमा वाला नहीं है, तो आप जो है टेन प्लस टू तक विथ पी सी एम पैंतालीस परसेंट मार्क्स के साथ आप यहाँ तक छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स नीचे आने के बाद जो है आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद मटेरियल स्टेटस सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कौन सा कैटेगरी से है वो बिलोंग कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे अनएम्प्लॉयड सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स ये लास्ट वाला जो है चेक बॉक्स क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे डायरेक्ट सबमिट कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है सबमिट करने के बाद फिर से आप जो है डैशबोर्ड पे ओपन हो जाइएगा। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद जो फ्रेंड्स आप जिस चीज़ के लिए फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं यहाँ पे देखिए आपको दिखेगा। इसमें जो है फ्रेंड्स हमको जो है हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन के लिए हम फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो है हमको पहले अपलोड इमेज करने के लिए बता रहा है कि आप इमेज को पहले अपलोड कीजिए। तो चलिए पहले हम जो है इमेज को अपलोड कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो है मेरा इमेज और जो है सिग्नेचर अपलोड हो चुका है। यहाँ से इमेज फ्रेंड्स आपको जो है तीस से एक सौ के बी के बीच में और वो भी जो है जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। और जो है सिग्नेचर की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे पंद्रह से तीस के बी के बीच में होना चाहिए, तभी जो है आपका अपलोड लेगा। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है चेक बॉक्स में क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबमिट कर देते हैं। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे अब जो है अप्लाई पे क्लिक करते हैं।
अप्लाई पे क्लिक करने के बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे जो फॉर्म अपलोड होने के लिए है, जिसके लिए हम अप्लाई कर रहे हैं, उसका जो है अभी फॉर्मेट खुलेगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन और कांस्टेबल हेड कांस्टेबल के लिए जो है फ्रेंड्स यहाँ पे फॉर्म को जो है अप्लाई करने का यहाँ पे दिख रहा है। यहाँ पे फ्रेंड्स जो है अपना जीरो फी एप्लीकेबल है, क्योंकि हम जो है एसटी कैटेगरी को सिलेक्ट किए थे फॉर्म भरने के लिए। जो भी फ्रेंड्स हम इस वीडियो में आपको डाटा इसमें जो है फिल कर रहे हैं, ये सारे डाटा जो है किसी का रियल डाटा नहीं है फ्रेंड्स, ये सिर्फ हम आपको जो है फॉर्म भरने के लिए जो है बताने के लिए सिर्फ यूज़ कर रहे हैं। आप जो है आपको अपना ओरिजिनल डाटा इसमें फुल फिल करना है और अच्छे से फिल करना है। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो है हम हेड कांस्टेबल वाला जो है अप्लाई पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे ऐसा इंटरफेस ओपन होके आता है, यहाँ पे आपको एग्री पे क्लिक करना है। उसके बाद जो फ्रेंड्स ऐसा ओपन होके आता है, आप अच्छे से चेक कर लीजिएगा। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे नेक्स्ट कर दीजिएगा, यहाँ पे एग्री पे क्लिक करना है, उसके बाद सबमिट कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन के लिए फॉर्म को अप्लाई हो चुका है। और फ्रेंड्स एक ध्यान देने वाली बातें हैं कि अगर आपके पास हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन का जो है क्वालिफिकेशन अगर आप रखते हैं तो कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन का फॉर्म जो है ऑलरेडी आपका फिल हो जाएगा, क्योंकि कांस्टेबल जो है टेलीकम्युनिकेशन में सिर्फ टेंथ पास होना चाहिए तो आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर आपके पास हेड कांस्टेबल का क्वालिफिकेशन है तो आपको जो है बाय डिफॉल्ट जो है कांस्टेबल वाला भी आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो एप्लीकेशन फॉर्म को जो है एक बार देख लीजिए, इसमें कोई एरर तो नहीं रहा है या कोई करेक्शन तो नहीं होगा, पहले अच्छे से हम चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ऐसा फॉर्म का जो है सारा चीज़ ओपन होके आ रहा है, यहाँ पे देखिए। उसके बाद जो फ्रेंड्स ऐसा हर एक चीज़ आपको देखने को मिलेगा, आप अच्छे से देख लीजिएगा आपका जो है क्वालिफिकेशन वगैरह। जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पे हम ना टेंथ के पास टेंथ के साथ में जो है डिप्लोमा डाले हैं, जिसमें से इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन का और इंस्ट्रूमेंटेशन कंप्यूटर का और science information computer information and information technology electrical, ये सब डिप्लोमा भी डाले हुए हैं। इसलिए जो है मेरा कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन का ऑलरेडी जो है फिल बता दिया, ऑटोमेटिक फिल हो गया है। अच्छे से इसमें देख लीजिएगा फ्रेंड, अगर कोई मिस्टेक है तो आप जो है सुधार करने का यहाँ पे आप कोई चांस नहीं है। उसके बाद जो फ्रेंड्स यहाँ पे आप जो है प्रिंट करना चाहते हैं, यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन और कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन जो कि आईटीबीपी की तरफ से वैकेंसी निकाला गया है। तो इसका जो है फ्रेंड्स तीस नवंबर तक फॉर्म को फिल कर सकते हैं। समय के पहले ही जो है फ्रेंड्स आप फॉर्म को फिल कर लें। और हम आशा करते हैं फ्रेंड्स कि हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल हुआ होगा। इसके बावजूद भी कोई अगर डाउट रहता है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में आके पूछ सकते हैं, ज़रूर जवाब देंगे। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आप चाहते हैं कि ऐसा वीडियो हमको हमेशा मिलते रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाला सभी कमेंट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी में नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।